आर्टिकल 370, 370, मैं हम कितनी जितेगे उच्छी बाद अभी नहीं कर रहा हूँ आर्टिकल 370 को निरस्त किया, तब जाकर के इतने दसकों के बाद, ST, ST, OBC को वो अधिकार मिले, जो देश के लोगों को बर्सों से मिले हुए तो इसको रोक के रखा था जम्मू कश्मीर में, Forest Rights Act, उनको प्राप्ट नहीं था जम्मू कश्मीर में, Prevance of Attrocity Act, नहीं था यह हमने, 370 हटा कर, यह अधिकार उनको दिये हमारे, ऐसी समुझाय में भी, सबसे पीछे पीड़ी कोई रहा, तो हमारा वालमी की समाज रहा लेकिन, हमारे वालमी की परिवारों को भी, साथ साथ दसक के बाद भी, जम्मू कश्मीर में रहें, लोगों के सेवा करते रहें, लेकिन, डोमिसाइल का अधिकार नहीं दिया गया यह है, और मैं आज देश को भी अवगत करना चाहता हूँ, कि स्थानिय निकायों में, लोकल सेल्फ गॉवर्मेंट में, OBC के आरक्षन का विदेग भी, कल छे परवरी को लोग सभा में भी पारी हूँ, आज यह सभापती जी, SC, ST, OBC, उनको बड़ी भागिदारी ने में है, कॉंग्रेस और साथियों को हमेशा परेशानी रही है, बाबा साथ के राजनीति को, बाबा साथ के विचारों को खत्म करने के लिए, कोई कसर उन्होंने छोडी नहीं है, वक्तबे अबलेबल है, चुनाओं में क्या क्या बोलागा है, वो भी अबलेबल है, इतको भारत रत्म भी, देने की तयारी नहीं थी, वो भी भाज़पा के समर्फंद से और सरकार बनी तब बाबा साब को खाल गए कितना ही नहीं सिताराम केशरी अती पिछड़ी जाती से कॉंग्रेस पार्टिकर देख से उठा करके फुटपात पर फैंक दिया गया वो भी सी वो वीडियो अवेलेबल है वो देश ने देखा सिताराम केशरी के साथ क्या हुआ और और अधनिय सभापती जी इनके एक मारदरशक अमेरिका में बैठे सभापती जी इनके एक मारदरशक अमेरिका में बैठे जो पिछले चुनावे पिछले चुनावे मैं हुआ तो हुआ हुआ के लिए फेमस हो गए थे और कॉंग्रेस इस परिवार के काफी करीबी है उन्होंने अभी-अभी समिधान निर्माता बाबा साथ आमबेड करके उनके योगदान को छोट्या करने का बरपूर प्रयास आदिये सभावती जी देश में पहली बाब एंडिये देख एक आदिवासी बेटी को राश्पती बनाने के लिए उनको मिद्वार बनाए आपका हमसे वैचारिक विरोध हो वो एक बात है अगर हमसे वैचारिक विरोध होता आपने सामने केंडिडियेट खड़ा किया होता मैं सबच सकता था लेकिन वैचारिक विरोध नहीं था क्यों क्यों क्योंकि हमारे यहां से गया हुआ व्यक्ति आपने उम्मीद्वार बनाया इसलिए भाइचारिक विरोग नहीं था आपका विरोग एक आदिवासी बेटी के लिए था और इसलिए आपने और ये जब सांगमा जी उनके दाद भी एक किया है और आज तक सभापती जी राष्पती जी का अपमान करने की घटना एक कम नहीं है पहली बार इस देखने हुआ है उनके जिम्मेबार लोगों के मुझे ऐसी ऐसी बाते निकलिये सरम से मांखा जुग जाए राष्पती के लिए ऐसी भाष्चा बुली गई है मन में जो कसक पड़ी है न कहीं कहीं इस प्रकार से निकलते रहती है